हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study our life में। तो अभी जो हमारा क्लास सिक्स से एनसीईआरटी का बुक चल रहा है, जो science का पार्ट है, और science में आज हम chapter 3 करने वाले हैं। इससे पहले दो वीडियो हमने अपलोड कर दिया था, जिसके कल कल वाले वीडियो में हमने पढ़ा था भोजन के घटक के बारे में। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो देख सकते हैं, तंतु से वस्त्र तक। इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ है तो उसे हम देखते हैं। और आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप लोग जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उन लोग कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे। और इसे कंप्लीट होने के बाद, जैसे ही ये कंप्लीट हो जाता है उसके बाद हम आपको इस बुक का pdf आप लोगों को अपने telegram channel पे अपलोड कर देते हैं, जहां से आप लोग इसका pdf प्राप्त कर सकते हैं, जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो जिन लोगों ने अभी तक इसका पीछे का वीडियो नहीं देखा है पहले उसे देख ले, फिर आगे का देखेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये पहेली को हम स्किप करते हैं आ, क्योंकि एक पहेली है बच्चों को समझाने के लिए, तो इसे स्किप करते हैं और हम पढ़ते हैं यहाँ से वस्त्रों में विविधता से, ठीक है। तो यहाँ से देखते हैं, तो इसमें दिया हुआ है कि वस्त्रों में विविधता, ठीक है। तो वस्त्रों में विविधता हम लोग कैसे पता करेंगे कि कौन सूती है, कौन नायलॉन से है, कौन कौन मतलब सिल्क है, इस तरीके का जो कपड़े होते हैं उसको हम लोग कैसे पहचान करेंगे, इसके बारे में दिया हुआ है। तो क्रियाकलाप फर्स्ट है, इसे हम एक बार पढ़ते हैं, उसके बाद फिर आप लोगों को समझाने की कोशिश करेंगे। दिया है कि अपने आसपास के किसी दर्जी की दुकान का भ्रमण कीजिए, सिलाई के बाद बचे हुए कपड़े की कतरन एकत्र कीजिए, कपड़े की प्रत्येक कतरन को स्पर्श करके उस उसके स्पर्श का अनुभव कीजिए। दर्जी की सहायता से उसे उससे पूछकर कुछ कपड़ों पर सूती, रेशमी, ऊनी संश्लिष्ट के लेबल लगाने का प्रयास कीजिए। क्या आप यह जानना चाहते हैं कि ये विभिन्न कपड़े किस प्रकार के बनते हैं? जब आप किसी कपड़े का अवलोकन करते हैं तो यह एक सतत टुकड़ा प्रतीत होता है। अब इसे ध्यान से देखिए और आपने क्या देखा, ये देखिए। तो सबसे पहले तो ये कपड़ा कौन सा है इसे पहचानने के लिए हमें क्या कहा गया है कि एक आप दर्जी के पास जाइए, वहाँ दर्जी के पास बहुत सारा कतरन होता है, उस कतरन में से आप कुछ कतरन को ले लीजिए और उस कतरन में से क्या कीजिए कि धागा को निकालिए। धागा को निकाल के आप उस धागा से पता कर सकते हैं कि कौन सा कॉटन है, कौन रेशमी है, कौन ऊनी है, इस तरीके से आप पता कर सकते हैं या फिर दर्जी से आप पूछ के कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें बस इतना ही समझने वाला था। और नेक्स्ट क्रियाकलाप दो में दिया हुआ है, इसे पढ़ते हैं और सबको हम एक बार शॉर्ट तरीके से आप लोगों को समझाने की कोशिश करेंगे। पहले एक बार रीड कर लेते हैं। तो दिया है कि सूती कपड़े का वही टुकड़ा चुनिए जिस पर आपने क्रियाकलाप फर्स्ट में लेबल लगाया था। इसके एक सिरे पर कोई ढीला धागा या तागा ढूंढने का प्रयास कीजिए और बाहर खींचिए। तो सबसे पहले हम तागा के बारे में समझते हैं, ये तागा क्या होता है, ठीक है।
तो तागा की बात करें तो तागा जो होता है, तागों का एक साथ करके वस्त्र बनाया जाता है। तागा समझते होंगे कि आप लोग जो होता है वो धागा जिसको हम लोग बोलते हैं उसे तागा कहा जाता है। तो ठीक है, और वस्त्र इसे कैसे बनाया जाता है तागा से? तो बहुत सारे तागों को इकट्ठा करके, मतलब जोड़ जोड़ के कैसे वस्त्र बनाया जाता है। ठीक है, उसका आगे देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। तो इस तरीके से वो उन्होंने कहा कि पहचान करने के लिए। अब फिर है कि सुई में तागे से पिरोने डालने, मतलब सुई में क्या करना है, तागा को पिरोना है, मतलब डालना है। देख सकते हैं यहाँ पे डाला हुआ है, एक मिनट देख सकते हैं ये धागा खींच रहा है कपड़ा से। ठीक है, इससे पता चल रहा है कि जो कपड़ा जो बनाया जाता है वो बहुत सारे धागा को एकत्रित करके बनाया जाता है, पिरो करके बनाया जाता है। उसी तरीके से समझाया है कि सुई में तागों को पिरोने डालने का प्रयास करते हैं। समय भी आपने ऐसा ही परीक्षण किया होगा। कई बार तागे का यह सिरा कुछ पतली लड़ियों में पृथक हो जाता है। ऐसा होने पर तागे को सुई के नाके से गुजरना कठिन हो जाता है। तागे की ये दिखाई देने वाली पतली लड़ियाँ भी और अधिक पतली लड़ियाँ से मिलकर बनी होती है, उन्हें तंतु कहते हैं। तो यहाँ बस इतना समझने का चीज़ है कि तंतु किसे कहते हैं। तो तंतु जो कहते हैं, तागे जिन अत्यधिक पतली लड़ियों से मिलकर बने होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, तंतु कहते हैं। फिर से रिपीट करते हैं, तागे जिन अत्यधिक पतली लड़ियों से मिलकर बने होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, तंतु कहते हैं। ठीक है, अब दिया है कि वस्त्र तागों या धागों जिसको बोलते हैं से मिलकर बनते हैं तथा तागे भी आगे तंतुओं से मिलकर बने होते हैं। ये तंतु कहाँ से आते हैं? तो तंतु कहाँ से आते हैं इसके बारे में बताया जा रहा है। कुछ वस्त्रों जैसे सूती हो गया, जूट हो गया, रेशमी हो गया तथा ऊनी तंतु पादपों तथा जंतुओं से प्राप्त होते हैं। तो दिया है, पहले सबसे पहले हम इस प्राकृतिक तंतु के बारे में समझते हैं। तो प्राकृतिक तंतु जो होता है, जो पादपों तथा जंतुओं से प्राप्त होते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, प्राकृतिक तंतु कहते हैं। और प्राकृतिक तंतु के एग्जाम्पल में सबसे पहले हम लोग ले लेते हैं, प्राकृतिक तंतु में हम लोग रुई और जूट को ले लेते हैं। जूट को ही हम लोग पटसन भी कहते हैं। तो ये जो है हमें पादप से प्राप्त होने वाला है। पादप से प्राप्त होने वाला प्राकृतिक तंतु कौन सा है, रुई तथा जूट, जूट या पटसन। और जंतु से प्राप्त होने वाला जो हो गया वो हो जाएगा ऊन, जो हमें भेड़, बकरी, खरगोश, याक, ऊंट ये सबसे प्राप्त होता है। और रेशम, रेशम हमें कहाँ से प्राप्त होता है, तो रेशम हमें कीट से प्राप्त होता है। तो हमने पढ़ा प्राकृतिक तंतु के बारे में जो पादप और जंतु दोनों से प्राप्त होता है। ठीक है, अब है संश्लेषित तंतु। यहाँ पे देखिए संश्लेषित तंतु, इसे इसको इसे मतलब संश्लेषित तंतु जो है इसके बारे में हम समझते हैं। तो संश्लिष्ट तंतु जो होता है, रासायनिक पदार्थ से बने तंतुओं को संश्लिष्ट तंतु कहते हैं। ये क्या होता है? ये रासायनिक पदार्थों से मिलकर बना होता है, उसको क्या कहते हैं? संश्लिष्ट तंतु कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल में दिया है पॉलिस्टर, नायलॉन, एक्रिक, ये सब क्या है? संश्लिष्ट तंतु का उदाहरण है। और अब आप, आप जो हम बात करने वाले हैं, ये देख सकते हैं, ये, ये सबको हम स्किप कर देते हैं, ठीक है। ये सब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप लोग एक बार डायग्राम देख सकते हैं ऐसे। अब हम बात करेंगे कुछ पादप तंतु के बारे में, ठीक है। कुछ पादप तंतु के बारे में बात करेंगे और पादप तंतु प्राप्त करने का तरीका के बारे में भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले रुई, रुई की बारे में बात करते हैं। तो रुई जो है वो कपास तंतुओं से बनती है। रुई किससे बनती है? कपास तंतुओं से मिलकर बनी होती है। और कपास कपास जो है वो काली मिट्टी पर उपजाया जाता है। कपास की फसल कहाँ होती है? काली मिट्टी पर। और इसकी जलवायु कैसी होनी चाहिए? तो उष्ण, उष्ण जलवायु होनी चाहिए। कपास की अगर जहाँ खेती होती है उसके लिए क्या होनी चाहिए? जलवायु जो है वो उष्ण जलवायु होनी चाहिए। और मिट्टी कैसी होनी चाहिए? काली मिट्टी होनी चाहिए। तो पहले इसके बारे में हम पढ़ते हैं और फिर बताएंगे कि किस किस स्टेट में कपास की खेती की जाती है। आपने कभी तेल के लैंपों के लिए बत्तियां बनाई हैं? इन बत्तियों को बनाने के लिए आप क्या उपयोग में लाते हैं? तो घर में जब पहले, पहले तो लालटेन हुआ करता था, लालटेन वगैरह चाहे फिर मिट्टी के तेल से शीशा, मतलब वो शीशी जो हुआ करता था उससे हम लोग दिया के टाइप बना बना के जलाते थे। तो बहुत लोग जानते होंगे इसके बारे में। तो उसमें हम लोग क्या करते थे, कॉटन कपड़ा का बत्ती बना के डाला करते थे। तो किस चीज़ से कॉटन, कॉटन जो है वो रुई से ही बना होता था। तो इस रुई का उपयोग गद्दों, रजाइयों अथवा तकियों में किया जाता था। कुछ रुई लीजिए, इसे खींचकर पृथक कीजिए और इसके किनारे को ध्यान से देखिए। आपने क्या प्रक्षेप प्रच्छन्न किया? ये छोटी पतली लड़ियाँ जिन्हें आप देख रहे हैं कपास तंतुओं से बनी हैं। अब अगर हम रुई को अलग अलग करते हैं तो किससे बनी होती है? कपास से बनी होती है। अब बात करते हैं रुई कहाँ से आती है। तो इसे खेतों में उगाया जाता है। रुई खेतों में उगाया जाता है। साधारणतः कपास के पौधे वहाँ उगाए जाते हैं जहाँ मृदा काली, जलवायु उष्ण होती है। ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। क्या आप ऐसे कुछ राज्यों का नाम बता सकते हैं जहाँ हमारे देश में कपास की कृषि की जाती है? तो जहाँ कृषि, कपास की कृषि की जाती है वो राज्य में सबसे सिक्सटी परसेंट जो है वो कपास का उत्पादन हम गुजरात में होता है, ठीक है। भारत में सबसे ज़्यादा गुजरात में होता है। उसके बाद महाराष्ट्र हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, ये सब राज्यों में कपास की खेती की जाती है। जहाँ हमारे देश में कपास की कृषि की जाती है तो बात कर ली हम, कपास पादप के फल यानी कपास गोलक लगभग नींबू की माप के होते हैं। पूर्ण परिपक्व होने पर बीज टूटकर खुल जाते हैं तथा अब कपास तंतुओं से ढके बिनौले कपास बीज जो होता है को देखा जा सकता है। तो सबसे पहले कपास ओटना, इसमें एक चीज़ और पढ़ना है आप लोगों को, कपास ओटना, ठीक है, या फिर कपा इसको ओटना भी बोलते हैं या गोलक भी बोलते हैं। तो इसके बारे में हम बात करते हैं।
कपास के पादपों से प्राप्त फल जो होता है उसे हाथ से चुना जाता है और हाथ से चुने जाने के द्वारा जो हमें प्राप्त होता है बीज, उसके मतलब प्राप्त करके उसके बीजों का ककंतन किया जाता है। मतलब उसके बीजों को क्या किया जाता है, चुना जाता है और उसकी सहायता से उसे अलग कर लिया जाता है और उसे क्या कहते हैं, कप, कपास या ओटन कहते हैं। उसे क्या कहते हैं, कपास का ओटना कहते हैं। यहाँ पे दिखा सकते हैं आप लोगों को कपास का ओटना कैसे होता है। एक मिनट, ये देखिए कपास का ओटना किया जा रहा है, देख सकते हैं इसमें से बीज भी छांटा जा रहा है और इसको हाथ से किया जा रहा है, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं, कपास का ओटन कहा जाता है। तो एक बार फिर से हम इसका डिफिनीशन याद कर लेते हैं। कपास के पादपों से प्राप्त फल हस्तचयन द्वारा प्राप्त करके उसके बीजों का ककंतन की सहायता से अलग कर लिया जाता है, यही कपास का ओटना कहलाता है। और ये जो हाथ से किया जा रहा है इसको ककंतन कहते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे, इसमें बस इतना ही पढ़ने वाला। हम जूट के बारे में बात करते हैं। जूट को पटसन भी कहते हैं। जूट को किस नाम से जानते हैं, पटसन के नाम से। और देख सकते हैं ये जूट का पौधा है, ठीक है, इसे देख लीजिए। आप इसे एक बार पढ़ते हैं फिर बात करते हैं इसके बारे में। तो जूट क्या होता है, जूट जो है पटसन तंतु पटसन पादप के तने से प्राप्त होते हैं। पटसन जो है किससे प्राप्त होता है, जूट या पटसन, ये जो है तने से प्राप्त होते हैं। इसे आप लोग नोट कर लीजिएगा। और इसकी खेती जो है ना अक्सर वर्षा की ऋतु में होती है। और पटसन का, पटसन सबसे ज़्यादा जो जिस राज्य में होता है वो राज्य है पश्चिम बंगाल, बिहार और असम। सबसे ज़्यादा पटसन यहीं पे होता है। देख सकते हैं यहाँ लिखा भी है। सामान्यतः पटसन पादप को पुष्पन अवस्था में काटते हैं। पटसन को हम लोग क्या करते हैं, पुष्पन अवस्था में काटते हैं। फसल कटाई के पश्चात पादपों के तनों को कुछ दिनों तक जल में डुबोकर रखते हैं। ऐसा करने पर तने गल जाते हैं और उन्हें पटसन तंतुओं से हाथों द्वारा पृथक कर दिया जाता है। वस्त्र बनाने से पहले इन सभी तंतुओं को तागों में परिवर्तित कर लिया जाता है। ऐसा कैसे किया जाता है? तो सभी को क्या किया जाता है, तागों में पहले परिवर्तित किया जाता है। ये कैसे किया जाता है इसके बारे में बात करते हैं। इसे मैं स्किप करते हैं, किया हुआ है कि आप स्वयं सूती धागा बनाने का प्रयास कर सकते हैं, इसे स्किप करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम पटसन की जो बात की है उसमें हम देख लेते हैं कि पटसन हमें कैसे प्राप्त होता है। तो पटसन जो प्राप्ति है ये पुष्पन अवस्था में फसलों की कटाई, तनों को जाल में भिगोने, कुछ दिनों तक हाथ द्वारा जंतुओं को अलग करना, फिर तागा बनाना। तो ये कुछ मतलब तरीके हैं इसको पटसन बनाने की। अब हमारा है इसका क्रियाकलाप पढ़ते हैं, उसके बाद पढ़ेंगे। देखिए यहाँ पे वही दिया हुआ है क्रियाकलाप। एक हाथ में कुछ रुई पकड़िए, दूसरे हाथ के अंगूठे में तर्जनी के बीच कुछ रुई की चुटकी भरिए और इसे धीरे धीरे रुई से बाहर की ओर खींचिए। रेशों को लगातार ऐंठते भी रहिए। क्या आप तागा बन सकेगा? तो जब उसे हम क्या करेंगे, ऐंठेंगे तो क्या होगा, वो तागा बन जाएगा। मतलब तागा कहने का मतलब धागा बन जाएगा। रेशों से तागा बनाने की प्रक्रिया को कताई कहते हैं। कताई किसको कहते हैं? रेशों से तागा बनाने की प्रक्रिया को कताई कहते हैं।
और सूती तागे की कताई के लिए रुई एक पुंज से रेशों को खींचकर ऐंठते हैं, जिससे रेशे पास पास आ जाते हैं। ठीक है, देखो यहाँ पे दिया हुआ अभी रेशे पास पास आ जाते हैं। और कताई कताई के लिए एक सरल युक्ति हस्त तकुआ का उपयोग किया जाता है, जिसे तकली कहते हैं, तकली कहते हैं। हाथ से प्रचलित कताई से उपयोग होने वाली एक अन्य युक्ति चरखा भी है। तो धागा बनाने के लिए हम लोग चरखा का भी उपयोग करते हैं और तकली का भी, ठीक है। चरखे के उपयोग राष्ट्रपति राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने स्वतंत्रता आंदोलन के एक पक्ष के रूप में लोकप्रियता प्रदान की थी। उन्होंने लोगों को हाथ कते तागों से बने वस्त्रों यानी खादी को पहनने तथा ब्रिटेन की मिलों से बने आयातित कपड़ों का बहिष्कार करने के लिए प्रोत्साहित किया था। ये लाइन भी इंपॉर्टेंट है कि चरखों का आविष्कार हमारे राष्ट्रपिता क्यों किए थे, तो आ, मतलब जो बाहरी कपड़ा था उसको बहिष्कार करने के लिए किए थे और खादी कपड़ों को अपनाने के लिए, बढ़ावा देने के लिए किए थे। खादी के प्रचलन को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने उन्नीस सौ छप्पन में एक उन्नीस सौ छप्पन में एक संगठन का निर्माण किया जिसे खादी या ग्राम उद्योग आयोग कहा गया है। ठीक है, कब किया गया? उन्नीस सौ छप्पन में। वृत्त पैमाने पर तागों की कताई का कार्य कताई मशीनों की सहायता से किया जाता है। कताई के पश्चात तागों का उपयोग वस्त्र बनाने में किया जाता है। कताई का उपयोग हम लोग कहाँ करते हैं? वस्त्र बनाने में। अब है तागे से वस्त्र। तो तागे से वस्त्र हम आपको पहले ही बता दिए हैं कि कैसे बनाया जाता है। तागों से वस्त्र बनाने की कई विधियां हैं। इनमें से दो प्रमुख विधियां हैं, बुनाई और बंधाई। बुनाई और बंधाई, ये तागों से वस्त्र बनाने की दो प्रमुख विधियां हैं। तो सबसे पहले हम लोग बुनाई के बारे में बात करते हैं। बुनाई, बुनाई जो है हम इसको एक छोटा सा छोटे से लैंग्वेज में समझा देते हैं। तागों के दो सेटों को आपस में व्यवस्थित करके वस्त्र बनाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? बुनाई कहा जाता है। जैसे करघा ले लीजिए, एग्जाम्पल में करघा, और एक बार इसे रिपीट कर देते हैं। आपने ध्यान दिया होगा कि वस्त्र को वस्त्र तागों के दो सेटों जिन्हें एक साथ व्यवस्थित किया जाता है से निकालकर बनते हैं। तागों के दो सेटों को आपस में व्यवस्थित करके वस्त्र बनाने की प्रक्रिया को बुनाई या फिर वीविंग इंग्लिश में कहते हैं। आइए कागज की कुछ पट्टियों को बुनने का प्रयास करते हैं। क्रियाकलाप फाइव में दिया है, विभिन्न रंगों की दो कागज की सीट लीजिए, दोनों में से 30 सेंटीमीटर लंबी और 30 सेंटीमीटर चौड़ी वर्गाकार सीट काटिए। अब इन दोनों सीटों को आधा मोड़िए और एक सीट पर चित्र 3.12 ए में दिखाए के अनुसार रेखाएं खींचिए और दूसरी सीट में इस तरीके से चित्र खींचना है। दोनों सीटों को खींची गई रेखाओं को अनुदिश काटिए, फिर सीटों के मोड़ों को खोलकर उन्हें फैला दीजिए। एक सीट की पट्टियों को एक एक करके दूसरी सीट की कटावों देखिए यहाँ पे बनाया जा रहा है कागज़ से, जैसे जैसे देखिए पेपर मोड़ा जा रहा है। पहले एक को इस तरीके से मोड़ना है, फिर इस तरीके से, फिर इसमें कागज़ की पट्टियाँ से बुनाई किया जा रहा है, ठीक है। तो ये सब इम्पोर्टेंट नहीं है, इसे छोड़ देते हैं। इसी ढंग से तागों के दो सेटों को बुनकर वस्त्र बुनने जा, बुने जाते हैं। तागे वास्तव में कागज़ की पट्टियों की तुलना बहुत पतले होते हैं। वस्त्रों की बुनाई करघों पर की जाती है। अभी एग्जाम्पल में बताए हैं कि करघों से की जाती है। करघे या तो हस्त प्रचलित होते हैं अथवा विद्युत प्रचलित होते हैं। या तो वो हाथ द्वारा चलाया जाता है या फिर इलेक्ट्रॉनिक के रूप में चलाया जाता है। अब है एक पर, विशेष प्रकार की बुनाई। क्या कभी आपने यह ध्यान से देखा है कि स्वेटर किस प्रकार बुने जाते हैं? इनकी बुनाई यानी निटिंग किसी एकल तागे का उपयोग वस्त्र के एक टुकड़े को बनाने में किया जाता है। क्या आपने कभी किसी फटे हुए मोजे के किसी तागे को खींचकर देखा है? क्या आप ऐसे करते हैं तो तब क्या-क्या होता है? एकल तागा लगातार खींचता चला जाता है तथा वस्त्र उधरता जाता है। मोजे और बहुत सी बहुत सी अन्य पहनने की, तो मतलब कहने का ये हुआ कि कभी-कभी कोई कपड़ा में देखते होंगे कि अगर एक धागा उसका निकल गया ना, तो जब उसे खींचते हैं तो पूरा धागा वो धीरे-धीरे निकलने लगता है। तो इससे यही पता चलता है कि बहुत सारे तागों को मिलाकर वस्त्र बनाया जाता है। देखिए स्वेटर कैसे बुना जाता है, तो घर में भी आप लोग देखते होंगे स्वेटर बुनने का तरीका, तो ये तो आप लोगों को पता ही होगा कि कैसे बुना जाता है। वस्तुएं ऐसी बुनाई द्वारा बने वस्त्रों से बनाई जाती है। इस प्रकार की बुनाई हाथों से तथा मशीनों द्वारा भी की जाती है। दोनों प्रकार की बुनाई का उपयोग विभिन्न प्रकार के वस्त्रों के निर्माण में किया जाता है। इन वस्त्रों का उपयोग पहनने की विविध वस्तुओं को बनाने में होता है। उसके बाद है वस्त्र सामग्री का इतिहास। क्या आपने कभी यह जानने का प्रयास किया है कि प्राचीन काल में लोग पहनने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया करते थे? वस्त्रों के विषय में पूर्व प्रमाणों से यह प्रतीत होता है कि प्रारंभ में लोग वृक्षों की छाल, बड़ी बड़ी पत्तियों तथा जंतुओं के चर्म और शमूर से बने शरीर से ढकते थे। तो हम लोगों ने कभी बुक में भी पढ़ा है और कभी कभी पिक्चर के सहायता से देखे भी हैं कि जो पहले के ज़माने के लोग थे वो क्या करते थे, वृक्ष के पत्ते को बुनकर उसके उसे पहनते थे या फिर उसके छाल को या फिर चमड़े चमड़े को वस्त्र के रूप में उपयोग करते थे। कृषि समुदाय में बसना आरंभ करने के पश्चात लोगों ने पतली पतली टहनियों, घास को बुनकर चटाई तथा डालियाँ यानी टोकरी बनाना सीखे। लताओं, जंतुओं की ऊन ऊन अथवा बालों को आपस में ऐंठन देकर लंबी लड़ियाँ बनाई। इनको बुनकर वस्त्र तैयार किए। पूर्व पूर्व में भारतवासी रुई से बने वस्त्र पहनते थे, जो गंगा नदी के निकटवर्ती क्षेत्रों में उगाई जाती थी।
अब यहाँ पे फ्लैक्स की बात हो गई है। फ्लैक्स भी एक पादप है जिसे प्राकृतिक तंतु प्राप्त होता है। प्राचीन मिस्र, देख सकते हैं कपास का किस तरीके से बनाया जाता है। इस तरीके इसको पहले क्रम वाइज देख लेते हैं। पहले कपास का गोलक लिया जाता है, फिर उसको ओटना किया जाता है, फिर उसे रेशम बनता है और रेशम को कताई किया जाता है, फिर कताई करके धागा बनता है और धागा करके उसे बुनाई और बंधाई विधि द्वारा वस्त्र बनाया जाता है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा, कभी कभी अगर दे दिया कोई ठीक नहीं है, अब एग्जाम में क्या आप कुछ भी पूछ सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम फ्लैक्स की बात करते हैं। फ्लैक्स क्या होता है? फ्लैक्स जो होता है वो पादपों से प्राप्त प्राकृतिक तंतु है। प्राचीन मिस्र में वस्त्रों को बनाने के लिए रुई तथा फ्लैक्स की कृषि नील नदी के निकटवर्ती क्षेत्रों में की जाती थी। कहाँ? नील नदी के निकटवर्ती क्षेत्रों में की जाती थी। उन दिनों में लोगों को सिलाई करना नहीं आता था। उस समय लोग अपने शरीर के विभिन्न भागों को वस्त्रों से आच्छादित कर लेते थे। वो शरीर को आच्छादित करने के लिए कई विभिन्न ढंगों का उपयोग करते थे। सिलाई की सुई के आविष्कार के साथ साथ लोगों ने वस्त्रों की सिलाई करके पहनने के कपड़े तैयार किए। इस आविष्कार के पश्चात सिले कपड़े बहुत सी विभिन्नताएं आ गई, परंतु आज यह आश्चर्यजनक बात नहीं है कि आज भी साड़ियाँ, धोतियाँ, लुंगियाँ, पगड़ी पगड़ियों का बिना सिले वस्त्र के रूप में उपयोग किया जाता है। जिस प्रकार समस्त देश में खाए जाने वाले भोजन में अत्यधिक विविधता देखने को मिलती थी, ठीक उसी प्रकार वस्त्रों एवं पहनने की वस्तुओं में भी अत्यधिक विविधता देखी जाती है। तो मतलब जिस तरीके से हम देखे थे कि अलग अलग स्टेट में लोग अलग अलग चीज़ें खाया करते थे, उसी तरीके से लोग अलग अलग स्टेट का अलग अलग पहनावा भी है। जैसे राजस्थान का देख लीजिए, पंजाब का देख लीजिए, अपने बिहार का देख लीजिए, तो इस तरीके से अलग अलग स्टेट में भी विभिन्नताएं हैं कपड़े पहनने में भी। तो इस तरीके से हमने सारी बातों को समझा। तो इसमें कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था, जो इंपॉर्टेंट था हमने बता दिया कि पटसन की खेती कहाँ कैसे होती है, कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, कौन से स्टेट में उगाए जाते हैं, किस तरीके की मिट्टी पे उगाए जाते हैं, उसके बारे में हमने बात किया। और इसमें प्रमुख शब्द हमने क्या क्या पढ़ा, रुई के बारे में पढ़ा, वस्त्र के बारे में पढ़ा कि वस्त्र कैसे बनाए जाते हैं, तो बहुत सारे तंतुओं को पीरो करके वस्त्र बनाया जाता है। और वस्त्र बनाने की दो विधियाँ हमने पढ़ा, बंधाई और बुनाई। फिर तंतु के बारे में हमने पढ़ा, फिर कताई के बारे में, बुनाई के बारे में, तागा के बारे में, तो ये सारे पॉइंटों के बारे में हमने पढ़ा। अब नेक्स्ट हमारा यहाँ पे जो सारांश है इसे हम एक बार रिपीट कर लेते हैं, क्योंकि ये जो होता है ना पूरे चैप्टर का एक निचोड़ होता है, तो ये वन लाइनर है, इसे एक बार देख लेते हैं। वस्त्र सामग्री अथवा वस्त्रों में विविधता होती है, जैसे सूती, रेशमी, ऊनी और पॉलिस्टर। वस्त्र तागों से बनते हैं जिन्हें तंतुओं से बनाया जाता है। तंतु या तो प्राकृतिक होते हैं अथवा संश्लिष्ट होते हैं। रेशम, ऊन तथा जूट कुछ प्राकृतिक तंतु हैं, जबकि नायलॉन और पॉलिस्टर कुछ संश्लेषित तंतु का उदाहरण है। तो इसे आप लोग नोट कर लीजिएगा। संश्लेषित तंतु का उदाहरण क्या है? नायलॉन और पॉलिस्टर। रुई और जूट जैसे तंतु पादपों से प्राप्त किए जाते हैं। रुई और जूट कहाँ? पादपों से प्राप्त किए जाते हैं। तंतुओं से तागा बनाने की प्रक्रिया को कताई कहते हैं और तागों की बुनाई दो प्रकार से की जाती है, जिनसे वस्त्र बनता है। ठीक है, तो ये हमने पढ़ा। ये तो आप लोगों को अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो जरूर वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, जो चैप्टर नंबर फोर हमारा होगा और चैप्टर फोर जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो तब तक के लिए धन्यवाद।